हेलो बच्चों लोग, कैसे हैं आप? तो बच्चों यहाँ पे आज हम बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ करेंगे, वो भी यहाँ पे फिजिक्स के लिए चैप्टर हमने सब्जेक्ट फिजिक्स है, क्लास आपका ट्वेल्थ है, बोर्ड सीबीएसई है। और सबसे इम्पोर्टेंट बच्चों क्या है, यहाँ पे हम चैप्टर करेंगे ट्वेल्थ चैप्टर एटम्स। चैप्टर तो नहीं करेंगे, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है कि इस चैप्टर से सीबीएसई बोर्ड 2023 में जितने भी क्वेश्चंस, एक एक क्वेश्चंस, जितने भी क्वेश्चंस है वो सब आपको इस वीडियो में मिलेंगे जो 2023 के पेपर में आए हुए हैं। वो भी कितने बच्चों, सिक्सटीन चैप सिक्सटीन पेपर से मैंने कलेक्ट करे सारे एटम चैप्टर के। तो मैं यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चन एक एक करके सॉल्व कराऊंगा। और अब मेरा पक्का मतलब आपसे प्रॉमिस ये भी है कि अगर आप ये क्वेश्चन सारे कर लेंगे तो आपको बोर्ड में चैप्टर समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपके मार्क्स पूरे पूरे मिलेंगे। और एक बात और है कि ये जितने भी क्वेश्चंस है आपके न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग है, एनसीईआरटी के न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जो आपकी यहाँ पे अपडेट होके आई है इस ईयर से न्यू एनसीईआरटी, उसके अकॉर्डिंग मैंने सारे क्वेश्चन दिए। तो चलिए अब मैं टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करूंगा, मैं आपसे स्टार्ट करता हूं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एमसीक्यू क्वेश्चंस लिए हैं जितने भी इस 2023 में आए हुए हैं। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर है क्या, the radius of an orbit of Bohr model of hydrogen atom is proportional to. आपके पास ऑप्शन है, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हुए गए। आपसे पूछा गया है Bohr model जो hydrogen atom का है उसमें जो रेडियस है वो किसके प्रोपोर्शनल होती है। तो बच्चों यहाँ पे आप सब पढ़ चुके हैं, अब आप बोर्ड के लिए सीधा तैयार है। तो अब आप देखेंगे, आप जानते भी हो कि जो बोर की रेडियस होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसकी होती है, जो ऑर्बिट होती है उसके स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो बच्चों यहाँ पे आपका आंसर करेक्ट कौन सा हो जाता है, यहाँ पे रेडियस है तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है बच्चों वहाँ पे वो क्या है, C option is. Second question है the potential energy of an electron in the second excited state in hydrogen atom. Options आपके पास गिवन है। तो यहाँ पे बच्चों इस क्वेश्चंस में जो जो फॉर्मूले यूज होंगे वो मैंने आपके लिए लिख रखे हैं, मैं अभी इसको आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। देखिए आपको potential energy निकालनी है इलेक्ट्रॉन की, ठीक है। तो आप जानते हैं कि potential energy निकालने के लिए एक एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है बच्चों वो यहाँ पे क्या होता है, ई एन बराबर minus thirteen point six N square E V. तो आपको बच्चों यहाँ पे सेकंड excited state बतानी है। तो देखिए आप जानते हैं, जब आपने इसका डायग्राम पढ़ा होगा एनर्जी का, तो ये आपकी एन वन बराबर वन होती है ground state, फिर एन वन बराबर टू, एन वन बराबर थ्री, ये आपकी लेवल्स होते हैं और ये आपकी कहलाती है excited state. तो ये कहलाएगी आपकी फर्स्ट।
और ये कहलाएगी आपकी सेकंड। तो सेकंड excited state के लिए जो वैल्यू होगी एन की वो कितनी होती है बच्चों, थ्री। तो बहुत से बच्चे यहाँ पे क्या मिस्टेक करते हैं, जब सेकंड excited state के लिए वैल्यू लगाते हैं तो एन की जगह यहाँ पे टू लगा देते हैं, जो बिल्कुल गलत है, क्योंकि ये ground state कहलाती है और ground state से जो ऊपर की स्टेट होती है वो सारी एक्साइटेड कहलाती है। तो पहली excited state आपकी स्टार्ट होती है एन इक्वल टू टू से। तो अब आप समझ गए कि यहाँ पे अगर सेकंड excited state की बात की जा रही है तो उसमें आप बच्चों एन की जगह कितना लगाएंगे एनर्जी के लिए, थ्री। तो यहाँ पे हमने एनर्जी के लिए बच्चों यहाँ पे एन की जगह थ्री लगाया, थ्री का स्क्वायर कितना हो गया नाइन, और नाइन से इसको डिवाइड करेंगे तो ये आंसर आ जाएगा आपका बच्चों यहाँ पे minus one point five one electron volt. अब आपको यहाँ पे ये तो टोटल एनर्जी निकली आई बच्चों, लेकिन यहाँ पे आपसे क्या पूछा गया था, potential energy. अब देखिए जो मैंने फॉर्मूले लिखे थे वो यहाँ पे यूटिलाइज होंगे। ये आपने पढ़ रखा है काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला electron के लिए, और potential energy ईपी का फॉर्मूला हो गया, और ये टोटल एनर्जी के लिए फॉर्मूला हो गया। अब आप इसमें अगर इन दो में अगर आप रिलेशन बनाए होंगे, आपने पढ़ भी रखा होगा चैप्टर में, तो potential energy और टोटल एनर्जी देखिए में टू का अंतर आ रहा है, बाकी सब सेम है। तो इस दोनों को जब सॉल्व करेंगे तो आपके पास एक नया रिलेशन आएगा, जो potential energy होती है वो माइनस टू इंटू electron की टोटल एनर्जी के सम्स के बराबर होती है। तो बस अब आपको potential energy निकालनी है, तो आपको यहाँ पे क्या फॉर्मूला लगाएंगे कि potential energy जो है, ये जो फॉर्मूला मैंने लिखा है वो इसी बेस पे लिखा है। ईपी का मतलब भी potential energy, ईटी का मतलब टोटल एनर्जी। तो potential energy जो होती है वो कितनी होती है, यहाँ एक मिस्टेक है, यहाँ पे बच्चों प्लस साइन आएगा, ठीक है। तो potential energy जो होती है वो टू इंटू टोटल एनर्जी के बराबर होती है। अब यहाँ पे एनर्जी हमारे पास कितनी है बच्चों, यहाँ पे एनर्जी की वैल्यू हम लगा देते हैं माइनस वन पॉइंट फाइव वन, और जब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करके हमें यहाँ पे आंसर मिल जाएगा minus three point zero two electron volt. तो ये किससे मैच हो रहा है, आपके कौन से ऑप्शन से मैच हो रहा है बच्चों, बी ऑप्शन से मैच हो रहा है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Hydrogen atom initially in ground state. Hydrogen atom generally कहाँ रहते हैं, ground state में रहते हैं। Absorb of photon which excite n equal to five level, और वो एब्जॉर्ब photon को करके एनर्जी को अपने से ऊपर वाले लेवल यानी कि फिफ्थ लेवल में पहुंच जाते हैं। तो उस केस में आपको wavelength बतानी है photon की कितनी होगी। तो ये भी मैंने फॉर्मूले लिख रखे जो जो इस न्यूमेरिकल में यूज होगा आपका। तो सबसे पहले देखिए बच्चों, आप जानते हैं यहाँ पे कि आपने पढ़ रखा है कि जब कोई भी electron हायर लेवल यानी कि इसको दोबारा ड्रॉ कर लेते हैं। जैसे कई एनर्जी लेवल होते हैं, ये आपका n बराबर वन, ये n बराबर टू और ये n बराबर थ्री। जब कोई भी इलेक्ट्रॉन हायर से किसी भी लोअर स्टेट में आता है तो आते समय वो अपने अंदर से क्या करता है, एनर्जी रिलीज करता है। वो एनर्जी क्या होती है, फोटोन की एनर्जी होती है, जिसको हम किससे लिखते हैं, एच न्यू। तो ये फॉर्मूला बच्चों आपने पढ़ा होगा, एच न्यू बराबर कितना होता है, E two minus E one. तो ये फोटोन की एनर्जी है। अब यहाँ पे ई का फॉर्मूला हमने देखिए लिख भी रखा है यहाँ पे मैंने राइट साइड में, जो एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो होता है minus thirteen point six upon N square. E two के लिए यहाँ पे एन टू की लगाएंगे और ई वन के लिए एन वन। यहाँ पे ई टू के लिए कितना लगाएंगे बच्चों, यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है। <clears throat> थर्ड क्वेश्चन है आपका, hydrogen atom initially in the ground state absorb a photon which excited it to n level, the the wavelength of photon की आपको निकालनी है। तो देखिए इस क्वेश्चन में जो फॉर्मूले यूज होंगे वो आपके सामने लिखे हुए हैं। सबसे पहले यहाँ पे आप देखेंगे कि हाइड्रोजन अपना ground state में है और वो किस स्टेट में जाता है, फिफ्थ लेवल में, तो कितनी wavelength होगी उसके लिए आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ। आपने देखिए यहाँ पे एनर्जी लेवल डायग्राम आपने पढ़ रखा होगा, एन बराबर फर्स्ट स्टेट जिसको ग्राउंड बोलते हैं, ये सेकंड, एन बराबर थ्री स्टेट और ये फोर स्टेट, इस प्रकार की कई स्टेट होती है, ये सारी कहलाती है excited state. जब भी कोई इलेक्ट्रॉन अपनी हायर से लोअर स्टेट में आता है तो आते समय बच्चों वहां पे वो एनर्जी क्या करता है, रिलीज करता है, किसके, फोटॉन के रूप में, एच न्यू। तो आपने ये फॉर्मूला बच्चों पढ़ रखा होगा, फोटॉन की एनर्जी कितनी होती है, हायर स्टेट सेकंड हो गई और फर्स्ट स्टेट क्या हो गई, ई वन हमने कंसिडर कर ली। जब भी कोई ई टू से ई वन में आता है तो वो एनर्जी क्या करता है, रिलीज करता है। अब यहाँ पे ई का जो एनर्जी का फॉर्मूला होता है किसी भी एन ऑर्बिट के लिए वो कितना होता है, minus thirteen point six N square होता है। हमने इसको अप्लाई करा सेकंड ऑर्बिट के लिए तो एन की जगह हमने एन टू लिख लिया और फर्स्ट ऑर्बिट के लिए करा तो एन वन लिख लिया। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये माइनस और माइनस मिलके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और साथ के साथ हमने यहाँ पे बच्चों क्या करा, थर्टीन पॉइंट सिक्स को कॉमन निकाल लिया तो ये प्लस का हो गया। तो इसको हमने एन वन स्क्वायर वाले टर्म्स को पहले लिख लिया और ये बात को लिख दिया। अब इसमें आप <clears throat> देखिए आपका जो क्वेश्चन में ट्रांजिशन दे रखा है वो फर्स्ट लेवल से कितने लेवल पे पहुंचता है, फिफ्थ। तो इसमें हमें एन वन की जगह वन लगाएंगे और ये एन टू है बच्चों, यहाँ पे ये एन टू, चलिए कोई बात नहीं, ये एन टू है, एन टू की जगह कितना लगाएंगे सिर्फ फाइव। तो इसी फॉर्मूले में जब वैल्यू लगाएंगे तो ये आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, इससे इस फॉर्मूले हमने वैल्यू लगाई। अब देखिए बच्चों यहाँ पे हमें क्या पूछा जा रहा है, wavelength पूछा जा रहा है। तो हमने क्या करा, यहाँ पे जो म्यू है उसकी जगह म्यू का फॉर्मूला कितना होता है, सी अपॉन लैम्डा। और ये फॉर्मूला कहाँ से आया, सी बराबर म्यू लैम्डा से। तो इससे हमने म्यू की वैल्यू सेपरेट करी सी अपॉन लैम्डा। तो यहाँ से हमने म्यू को हटाया और उसकी जगह बच्चों यहाँ पे क्या लिख दिया, C upon lambda. N one की जगह हमने कितना लगाया, एन वन की जगह हमने लगाया वन, और एन यहाँ पे ये एन टू है, एन टू की जगह कितना लगाया, फाइव। अब हम इसको सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने में वन का स्क्वायर वन आ गया, फाइव का स्क्वायर कितना आ गया आपका ट्वेंटी फाइव। अगेन हमने इसमें एलसीएम लिया, एलसीएम यहाँ पे ट्वेंटी फाइव आ गया, तो उसको ट्वेंटी फाइव माइनस वन करेंगे तो ये सॉल्व होके आपका कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या क्या चीज़ है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मैंने लिख भी रखा है, हाइट एच जो होता है प्लांक कांस्टेंट, ये आपको गिवन होगा पेपर में। सी क्या होती है, स्पीड ऑफ लाइट। अब देखिए कहीं क्वेश्चंस में बहुत जगह यहाँ आपको देखने मिलेगा एच सी। तो ये एच सी क्या चीज़ है, ये प्लांक कांस्टेंट और स्पीड ऑफ लाइट की कैलकुलेशन है जिसको मैंने यहाँ पे करके रख रखा है। तो आप इसको डायरेक्टली लर्न कर सकते हैं क्योंकि एग्जाम में इतना टाइम नहीं होता कि आप इन दोनों की मल्टीप्लाई करें फिर सॉल्व करें। तो एच सी की जो पूरी वैल्यू होती है वो आपके पास ये इन दोनों की मल्टीप्लाई एच और सी की मल्टीप्लाई के बाद मिलता है। तो यहाँ पे मैंने क्या करा है, इसी एच सी की जगह यहाँ पे इसको लगाया, राउंड ऑफ में कराया मैंने 19.8, तो ये 19.8 हो गया। और पावर कितनी है इसकी बच्चों, 10 की power minus twenty six upon lambda. यहाँ मैंने इसकी ये कैलकुलेशन करी, ये आपका पार्ट कैलकुलेशन को सॉल्व आ गया। और दूसरा यहाँ पे मैंने एक चेंज करा है क्योंकि यहाँ पे आंसर आपको मीटर नैनोमीटर के रूप में दे रखा है, तो electron वोल्ट को फर्स्टली आपको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जूल में। तो एक electron वोल्ट में बच्चों कितने जूल होते हैं आपके, 1.6 इंटू टेन की पावर माइनस नाइनटीन। तो उससे हमें इसको क्या करेंगे, electron वोल्ट को जब जूल में कन्वर्ट करेंगे तो हमें इस टर्म से भी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। अब यहाँ पे हम इससे अगर लैम्डा निकालते हैं तो लैम्डा कैसे निकलेगा बच्चों, तो यहाँ पे 25 की क्रॉस मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, इस टर्म से, तो ये ऊपर वाली टर्म आ गई आपकी, और बचा हुआ पार्ट ये जो है आपका रिमेनिंग पार्ट वो डिवाइड में हो जाएगा। जब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो ऊपर ऊपर की जो मल्टीप्लाई है, मैंने इस दोनों की मल्टीप्लाई करी तो ये आपका आ गया 495, और ये माइनस नाइनटीन पावर ऊपर जाके प्लस हो गई, तो 26 में से 19 पावर प्लस की करेंगे तो पावर आपकी कितनी बचेगी, 10 की पावर माइनस सेवन। और जो रिमेनिंग टर्म्स नीचे की जितनी भी ये है इन सबकी मैंने मल्टीप्लाई करी और मल्टीप्लाई करके कितना आ गया आपका ये। अब अगर हम इस टर्म से इसको डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने पे आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पे 0.947 और पावर। अब देखिए आंसर जब भी देते हैं तो आंसर यहाँ पे फिलहाल तो ऑप्शन के हिसाब से करना है कि इसमें कोई भी पावर नहीं आ रही है, तो हम पहले यहाँ पे क्या करते हैं कि इसको यहाँ पे इसके पास ले जाते हैं, 94.7 लिखेंगे तो डेसिमल को जब राइट में शिफ्ट करते हैं हम, डेसिमल को जब राइट में शिफ्ट करते हैं तो पावर किसमें आती है, माइनस टू। दो प्लेस हमने इसको शिफ्ट करा तो टेन की पावर माइनस टू, ऑलरेडी आपके पास कितना था, टेन की पावर माइनस सेवन, तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो टेन की पावर माइनस टू और माइनस सेवन मिलके कितना हो जाएगा, टेन की पावर माइनस नाइन। अब देखिए ये आंसर आपको जितने भी दे रखे हैं नैनोमीटर में दे रखे हैं, और ये आंसर आपका कितने आ रहा है, मीटर में। तो मीटर को अगर नैनोमीटर में कन्वर्ट करना है तो हमें टेन की पावर माइनस नाइन से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड। तो ये नाइन से नाइन कट जाएगा और आंसर आपका किसमें आएगा, नैनोमीटर में। दूसरा इसको राउंड ऑफ करेंगे क्योंकि यहाँ पे कोई भी आंसर पॉइंट में नहीं है, तो 94.7 को राउंड ऑफ करेंगे तो ये आपका आ जाएगा 95 नैनोमीटर। तो ये आंसर आपका इससे मैच कर रहा है, इसको मैं फेयरली यहाँ पे लिख भी देता हूँ। तो जो फाइनली कैलकुलेशन करके आएगा नैनोमीटर में वो आपका आ जाएगा लैम्डा बराबर 95 नैनोमीटर। आपका ऑप्शन जो करेक्ट हो गया वो यहाँ पे ऑप्शन आपका कौन सा करेक्ट है बच्चों, D option is correct. Fourth question पे आते हैं, a hydrogen atom makes a transition n is equal to five to one orbit, the wavelength photon की इमिट होती है इतनी। अगर कोई ट्रांजिशन कहाँ से होता है, अगर कोई transition n is equal to five से कहाँ पे होता है, n is equal to one में होता है, तो उस केस में उसकी wavelength कितनी दे रखी है, लैम्डा। अब आगे दे रखा है wavelength ऑफ photon की इमिट करता है, अगर वो ट्रांजिशन कब कहाँ से होता है, n इक्वल टू फाइव से किस में आता है, n इक्वल टू टू में आता है, तो उसकी wavelength आपको दे नहीं रखी है, wavelength निकालनी है, तो मैं उस wavelength को लैम्डा डैश मान लूंगा और उसको हमें क्या करना है बच्चों, फाइंड करना है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले इसमें जो यूज होने वाला फॉर्मूला ये आप इसको मैंने लिख रखा है, तो इस फॉर्मूले से ही हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमने इसी फॉर्मूले को लिखा और यहाँ पे जो लिखने के बाद आपका पहला ट्रांजिशन है वो फाइव से किस ऑर्बिट में आ रहा है, फर्स्ट ऑर्बिट में आ रहा है। तो यहाँ पे एन वन की जगह हम जिसमें आता है वो लगा देंगे और किससे आ रहा है, फिफ्थ से, तो वो एन टू की जगह, तो आपको यहाँ पे ये रिजल्ट मिल जाएगा। इसको थोड़ा सॉल्व कर लिया हमने, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और एलसीएम भी ले लिया, तो ये आपका कैलकुलेशन करके बच्चों आंसर आ गया इतना है। इसको हमने कंसिडर कर लिया फर्स्ट इक्वेशन। तो ये हमने ट्रांजिशन किसके लिए किया, एन इक्वल टू फाइव से वन ऑर्बिट, जिस केस में हमें लैम्डा दे रखा था। अब हम यहाँ पे यही फॉर्मूला यूज करेंगे किस ट्रांजिशन के लिए, n equal to five, n equal to two के लिए।
तो उस केस में हम n1 की जगह कितना लगाएंगे, इसी फॉर्मूले में n1 की जगह लगाएंगे 2 और, और n2 की जगह कितना लगाएंगे हम यहाँ पे 5। तो इस केस में हमें ये मिलेगा और यहाँ पे हमें wavelength इसमें पूछ रहा है, तो हमने यहाँ पे इस केस में wavelength बच्चों क्या कंसिडर कर ली, लैम्डा डैश, जो कि हमें क्या करनी है, फाइंड करनी है। इसकी कैलकुलेशन करते हैं तो कैलकुलेशन में 2 का स्क्वायर कितना हो गया 4, 5 का स्क्वायर कितना हो गया 25, एलसीएम लिया 100 एलसीएम आ जाएगा। तो कैलकुलेशन करने आती है, फिर भी अगर नहीं आती जिन बच्चों को वो मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, मैं इसको और भी आसान करके बना दूंगा नेक्स्ट टाइम। तो यहाँ पे 4 से हमने इसको डिवाइड किया 100 को 25 और इसको करेंगे 4, तो ये आपका कैलकुलेशन करके आंसर आ गया 21/100 आर। इसको हमने कह दिया कुछ देर के लिए सेकंड इक्वेशन। अब देखिए इन दोनों इक्वेशन में पहले वाले केस में आपको लैम्डा क्या है बच्चों, गिवन है, और हमें क्या निकालना है दूसरे केस में ट्रांजिशन में लैम्डा डैश निकालना है। तो लैम्डा डैश को निकालने के लिए हमने क्या करा, इक्वेशन को यहाँ पे डिवाइड किया फर्स्ट को सेकंड से। तो फर्स्ट इक्वेशन हमारे पास कितनी है, फर्स्ट इक्वेशन है 1 अपॉन लैम्डा, तो 1 अपॉन लैम्डा आ गया। और डिवाइड जब सेकंड इक्वेशन से करेंगे तो ये रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई में लिख देंगे। तो यहाँ 1 अपॉन लैम्डा था, उसका रेसिप्रोकल कितना हो गया, lambda dash upon 1। Right side में इस इक्वेशन का ये पार्ट कितना है, 24 अपॉन 25 है बच्चों। और ये वाले पार्ट से जब करेंगे तो इसको रेसिप्रोकल करके लिखेंगे, डिवाइड में जब कोई चीज़ मल्टीप्लाई में आती है तो वो रेसिप्रोकल हो जाती है। अब अगर इसको कैलकुलेशन कर लिया जाए तो यहाँ पे 25 से 100 आपके कैंसिल हो गए, 25 4 जा, 3 से काटेंगे 3 8 जा और 3 7 जा, तो आपका आंसर आ जाएगा 32 अपॉन 7। और इधर कितना आ जाएगा आपका लैम्डा डैश अपॉन लैम्डा, और लैम्डा डैश निकालेंगे तो 32 अपॉन 7, लैम्डा इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई में चला जाएगा तो ये लैम्डा। तो ये आपका आंसर किससे मैच कर रहा है, डी ऑप्शन से मैच कर रहा है। मैं इसको फेयर कर देता हूं, तो फेयर करके आपका ये आंसर आ गया, D option is a correct answer. Next question आते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन है, specify the transition of element in wavelength of the line in the Bohr model of hydrogen atom which give rise the spectral line of the highest wavelength. हमें ये बताना है कि किसमें हाईएस्ट wavelength आपको मिलेगी। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे ट्रांजिशन देखिए, मैं आपको इसको दो तरीके से क्वेश्चंस बता दूंगा, एक बार मैं सॉल्व भी करा देता हूँ पहले। चलिए पहले मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ, फिर मैं इसको एक तरीके से और भी बताऊंगा।
तो आप देखिए यहाँ पे ये फॉर्मूला हमने पढ़ा हुआ है, ये फॉर्मूला हम ऑप्शन से लेके क्वेश्चन अगर करें तो इस फॉर्मूले में ट्रांजिशन हम एन की जगह कितना लगाएं, एन वन की जगह लगाएंगे वन और एन टू की जगह लगाएंगे थ्री। तो हम अगर इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये मैंने सब सॉल्व ऑलरेडी करके रख रखा है ताकि आपका टाइम बिल्कुल भी ख़राब ना हो। एग्जाम टाइम में किसी चीज़ का टाइम वेस्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये सब आपको कैलकुलेशन करना आती है। मैंने इसकी जगह थ्री और वन लगाया और सॉल्व कर लिया। यहाँ तक तो आपने कर लिया, यहाँ तक तो आ गया। अब ये बच्चों लैम्डा हमें निकालना है तो उसको रेसिप्रोकल करेंगे। लैम्डा जब निकालेंगे तो ये उल्टा हो जाएगा नाइन अपॉन एट आर और उसको डिवाइड करेंगे तो ये आंसर आ गया। तो ये मैंने बच्चों सभी ऑप्शन के लिए निकाल के रख रखा है। थ्री से टू के लिए निकाल के रख लिया तो आपका लैम्डा ये आ गया। तीसरे ऑप्शन सी के लिए कितना आ गया आपका, और ये चौथे ऑप्शन के लिए। अगर मैं ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करता हूँ तो मेरे हिसाब से, आपके हिसाब से जो आंसर आएगा इसका बच्चों वो क्या आएगा, क्योंकि आपसे पूछा गया था हाईएस्ट wavelength कौन से ट्रांजिशन में हो रहा है, तो आप देखेंगे इन सब में हाईएस्ट कौन सा आपका, तो बी पार्ट में हाईएस्ट वैल्यू सबसे ज़्यादा है, यानी कि एन इक्वल टू थ्री से टू में वैल्यू क्या आपकी ज़्यादा है बच्चों। तो इसका मतलब यहाँ पे इसकी wavelength क्या होगी, ज़्यादा होगी, तो ये ट्रांजिशन बी वाला इज करेक्ट आंसर. अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ बच्चों की आपने इसको कर तो लिया लेकिन टाइम कितना लगा, बहुत ज़्यादा लग गया कैलकुलेशन में। इसी क्वेश्चन को हम दूसरी तरीके से भी कर सकते हैं। अब दूसरी तरीके से मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर ई बराबर बच्चों फॉर्मूला होता है आपके पास कितना, एच सी अपॉन लैम्डा, ठीक है। अब आप देखिए कि लैम्डा जो है आपको wavelength बतानी थी, हाईएस्ट wavelength बतानी थी बच्चों यहाँ पे। तो हाईएस्ट wavelength निकालने के लिए क्या है यहाँ पर, अगर एनर्जी जिसकी ज़्यादा होगी तो उसकी wavelength क्या होगी, कम होगी, या हम उल्टा कहें जिसकी एनर्जी कम होगी उसकी wavelength क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो हम यहाँ पे देखें कि यहाँ पे हमने इतनी लंबी कैलकुलेशन करी, हमारा बहुत टाइम ख़राब हो गया। अब मैं इसको एक शॉर्टकट तरीके से बता दूं, मैंने इसलिए यहाँ पे सॉल्व करा दिया क्योंकि आगे अगर ये क्वेश्चन न्यूमेरिकल के रूप में मिल गया तो आप कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बच्चों, मैं इसको दूसरे तरीके से बताऊं तो यहाँ पे ट्रांजिशन करने में कितना डिफरेंस है, दो का। इसमें ट्रांजिशन का डिफरेंस कितना है, वन का। इसमें ट्रांजिशन का डिफरेंस कितना है बच्चों यहाँ पे थ्री का, और इसमें ट्रांजिशन का डिफरेंस कितना है, टू का। तो सबसे कम ट्रांजिशन वाला पार्ट कौन सा है, ये। तो इसमें एनर्जी, अगर कोई भी electron हायर से लोअर में आता है तो जितना गैप ज़्यादा होता है उतनी एनर्जी ज़्यादा इमिट होती है। तो यहाँ पे एनर्जी का ट्रांजिशन सबसे कम है। और अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया था ई बराबर एच सी अपॉन लैम्डा से। अगर इसमें एनर्जी बच्चों यहाँ पर कम है तो लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा होगी। देखिए मैंने इतना लंबा सॉल्व करा, मेरा टाइम कितना ख़राब हो गया और मुझे सिर्फ एक जस्ट टिक करना था कि ये ऑप्शन कौन सा करेक्ट है। मैंने सॉल्व कराने का मेरा मकसद था कि आपको पूरा एक्सप्लेन भी कर दूं ताकि आपके पास ये क्वेश्चन अगर न्यूमेरिकल की फॉर्म में आ गया तो फिर आप कर पाएंगे। फिलहाल इस क्वेश्चन को अगर मैं डायरेक्टली करता तो यहाँ पे ट्रांजिशन बहुत कम है, एन इक्वल टू थ्री, यानी कि एक ही लेवल का गैप है, तो इसमें एनर्जी सबसे कम लगेगी और एनर्जी गैप होगी तो wavelength इसकी क्या होगी, हाईएस्ट होगी। तो मैं इसको डायरेक्टली टिक कर देता ऑप्शन बी पे। तो फिलहाल मैंने आपको दोनों तरीके से समझा दिया ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। The ratio of maximum frequency and minimum frequency का निकालना है, limit of light emitted by Balmer series of hydrogen spectrum in Bohr model. अब देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा बामर सीरीज क्या होती है। तो बामर सीरीज के लिए पहले मैं आपको यहाँ पे एक डायग्राम बना के बताता हूँ, एनर्जी डायग्राम बोलते हैं इसको। ये आपकी ground state होती है, ये आपकी फर्स्ट excited state होती है, इसके ऊपर n इक्वल टू थ्री हो गया, n इक्वल टू फोर। आप जब जब डायग्राम बढ़ाते हैं तो इसमें hydrogen atom में क्या होता है कि जब electron हायर से लोअर में आता है तो एनर्जी रिलीज करता है, लेकिन जब कोई electron अगर पहली orbit में आता है कहीं से भी, जैसे कि यहाँ से फर्स्ट orbit में आ रहा है, ये फर्स्ट ground state में आ रहा है, तो वो सीरीज कहलाती है लाइमन। अभी यहाँ पे आपको किस सीरीज से मतलब है, बामर सीरीज से। बामर सीरीज क्या होती है कि जब electron किसी भी हायर स्टेट से केवल कौन सी स्टेट में आए, सेकंड स्टेट में आए, चाहे और भी n equal to five state हो, लेकिन आए किस में, सेकंड स्टेट में, तो उसमें जो ऑप्टेन सीरीज होती है वो सीरीज हमारी कहलाती है बामर सीरीज। तो बामर सीरीज के लिए ये वैल्यू बिल्कुल फिक्स है कि लोअर लेवल कितना होगा बच्चों, टू, अपर लेवल क्या होगा यानी कि एन वन टू होगा, और अपर लेवल क्या होगा, अपर लेवल आपका थ्री हो सकता है, थ्री से भी electron नीचे आ सकता है, फोर से भी आ सकता है, फाइव से भी, सिक्स से भी, डॉट डॉट डॉट। इसका मतलब कि लोअर स्टेट फिक्स है कि वो आएगा किसमें, सेकंड में, क्योंकि यहाँ पे आपको किस सीरीज के बारे में कहा गया, बामर। बस यही मेन चीज है इसमें, बाकी क्वेश्चंस करना आपको बहुत आसान है। अब देखिए यहाँ पे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए हम पहले इसको फॉर्मूला फ्रीक्वेंसी के रूप में बना लेते हैं। तो C बराबर म्यू लैम्डा होता है इससे, और लैम्डा निकालेंगे इससे वन अपॉन लैम्डा, तो कितना हो जाएगा आपका यहाँ पे म्यू अपॉन सी। तो यहाँ पे वन अपॉन लैम्डा को हटाया, उसकी जगह क्या लिख दे रहे हैं, न्यू अपॉन सी, और सी की यहाँ पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे तो यही फॉर्मूला हमारे के लिए किसके लिए आ गया, फ्रीक्वेंसी के लिए आ गया, क्योंकि हमसे पूछा गया था फ्रीक्वेंसी मैक्सिमम और मिनिमम। अब इस फॉर्मूले में अगर आपको मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो आपको मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी निकालने की जो ट्रांजिशन, देखिए आपने बामर सीरीज के लिए पढ़ा तो एन बराबर टू फिक्स होती है लोअर स्टेट, तो मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए इलेक्ट्रॉन कहाँ से जंप करना चाहिए, हायर से हायर, तो हायर से कोई लेवल तो होता नहीं है, तो उसको हम क्या मानते हैं, इन्फिनिटी। तो ये वाला लेवल किसके लिए लगाएंगे हम, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए। अब मिनिमम के लिए बच्चों क्या लगाएंगे, जो सेकंड ऑर्बिट होती है हम चाहते हैं कि कम से कम एनर्जी वो और रिलीज करे, फ्रीक्वेंसी कम से कम हो उसकी, तो उसके लिए वो केवल किससे जंप करेगा, उससे पास वाली ऑर्बिट कौन सी होती है, एन इक्वल टू थ्री, तो उसके लिए ट्रांजिशन ये लगाएंगे। तो मेन बात है कि मिनिमम फ्रीक्वेंसी के लिए ट्रांजिशन की वैल्यू एन वन बराबर टू होगी और एन टू बराबर थ्री, और इसके लिए मैक्सिमम के लिए एन वन बराबर टू और एन टू बराबर क्या होगी, इन्फिनिटी। तो चलिए इसको मैं फेयर भी करता हूँ। तो यहाँ पे हमने क्या करा, मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए लोअर ट्रांजिशन है वो टू है और हायर ट्रांजिशन क्या है, इन्फिनिटी है। लोअर इसलिए क्योंकि यहाँ पे बामर सीरीज का केस दे रखा है, बामर सीरीज में कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने से लोअर किस में आता है, केवल सेकंड ऑर्बिट में आता है और किसी भी स्टेट से आ सकता है, और हमें ज़्यादा चाहिए तो, तो हमने मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या ले ली, इन्फिनिटी। अब ये वाली वैल्यू हम लगाएंगे इस वाले फॉर्मूले में। तो जब हमने फॉर्मूले में लगाया तो इन्फिनिटी का स्क्वायर, इन्फिनिटी से किसी भी टर्म्स को डिवाइड करते हैं तो ये आपका हो जाएगा जीरो, तो बचेगा आपका आंसर कितना, सी आर ऊपर और टू का स्क्वायर कितना हो गया, फोर। तो ये आपकी आपका केस मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी के लिए। अब इसी तरह से हम क्या निकालेंगे, मिनिमम फ्रीक्वेंसी। मिनिमम फ्रीक्वेंसी के लिए ट्रांजिशन अभी मैंने बताया, जो लोअर वाला होगा वो टू और उससे जस्ट ऊपर वाला क्या होगा, थ्री। तो ये वैल्यू अब हम इस फॉर्मूले में फिर से लगा देते हैं, तो हमारे पास फिर से फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। इस बार मैंने फ्रीक्वेंसी को डैश लगा के कंसिडर कर लिया, जो कि रिप्रेजेंट कर रही है मिनिमम, और म्यू रिप्रेजेंट कर रही है मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी को। तो इसको ज़रा सॉल्व कर लेते हैं। तो सॉल्व करने के लिए क्या हो गया, यहाँ पे टू का स्क्वायर फोर, थ्री का स्क्वायर नाइन, एलसीएम ले लिया हमने। एलसीएम लेके आपके पास जो आ जाएगा वो वैल्यू आ गई फाइव सी आर और थर्टी सिक्स। अब हमें क्या निकालना था, इन इन चीज़ों में हमें क्या फाइंड करना था, रेशियो निकालना था मैक्सिमम का और मिनिमम का। तो ये आपके पास मैक्सिमम है और ये मिनिमम, इन दोनों को हम डिवाइड कर देते हैं तो ये हमारे पास रेशियो आ जाएगा। रेशियो कितना आ गया आपका, सी आर अपॉन फोर इसका, और इसको हम उल्टा करके लगा देंगे वैल्यू और इसको काट पीट कर ले तो सी आर से सी आर कट गया और फोर नाइन जा, तो ये रेशियो कितना आ गया आपका, नाइन अपॉन फाइव का रेशियो आ गया। और नाइन अपॉन फाइव का रेशियो किस ऑप्शन से आपका मैच करता है बच्चों, तो ये करता है आपका बी ऑप्शन से। तो B option is the correct answer. अभी यहाँ पे हमारे एमसीक्यू चल रहे हैं, मैं आगे लॉन्ग क्वेश्चंस भी मैंने सारे बनाए हैं, आप इस वीडियो पे बने रहेंगे तो आपके लिए सारे क्वेश्चन सॉल्व होते चले जाएंगे, लॉन्ग से लॉन्ग और शॉर्ट से शॉर्ट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन।
A photon absorb by hydrogen atom excited it from n बराबर थ्री लेवल टू n बराबर five level, the energy of photon in is. तो यहाँ पे हमारे पास लेवल n इक्वल टू थ्री से n इक्वल टू फाइव दे रखा है। तो ये आपके लिए फॉर्मूला आप जान ही चुके हैं। इसमें हम यहाँ पे दोनों के लिए क्या लगाएंगे, एनर्जी का फॉर्मूला एन टू के लिए, एनर्जी का फॉर्मूला एन वन के लिए, और जब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। इसमें हम जो वैल्यू आपको ट्रांजिशन दे रखे थे एन वन बराबर थ्री और एन टू, एन टू है ये, एन टू बराबर फाइव यहाँ पे लगा देंगे, और लगाने के बाद इसको जब सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने के बाद आपके पास जो आंसर आ जाएगा वो ये आपके पास आंसर आ जाएगा। और इसकी जब हम कैलकुलेशन कर लेंगे तो ये कैलकुलेशन हमारे पास आ जाएगी इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, लेकिन अभी आंसर नहीं आया है क्योंकि आंसर हमें देना है राउंड ऑफ में। तो राउंड ऑफ करेंगे इसको, तो यहाँ पे राउंड ऑफ करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट नाइन सिक्स सेवन का राउंड ऑफ कितना हो जाएगा, फाइव से नंबर बड़ा होता है तो एक नंबर इंक्रीज हो जाता है। तो राउंड ऑफ करने पर ये आंसर आपका मैच कर रहा है ए ऑप्शन से, तो ए ऑप्शन इसका आपका करेक्ट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे आपको दिखा रखा है diagram show four energy level electron in Bohr model of hydrogen atom, identify the transition emitted photon will be highest energy. बिल्कुल अभी हमने क्वेश्चन करा है, हाईएस्ट एनर्जी बतानी है किस वाले केस में होगी। तो देखिए ये वाला जंप कर रहा है एन इक्वल टू पहला वाला केस जो जंप कर रहा है उसमें कितने का डिफरेंस है बच्चों, टू का। सेकंड वाले केस में डिफरेंस कितना का है बच्चों, यहाँ पे वन का, फोर और थ्री में। और थर्ड वाले में भी डिफरेंस कितना है, वन का, और इसमें डिफरेंस कितना है, वन का। बहुत सिंपल है। तो सबसे ज़्यादा जो गैप आ रहा है डिफरेंस है वो किस वाले केस में, फर्स्ट वाले केस में। तो जब कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ पे जंप करेगा तो उसमें एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगी, और आपसे हाईएस्ट एनर्जी पूछा गया, तो हाईएस्ट एनर्जी के लिए आपके पास ऑप्शन कौन सा हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे फर्स्ट। और देखिए मैंने हर चीज़ लिखता भी हूँ यहाँ पे, ताकि अगर मेरी बात कोई मैं बोल रहा हूँ अगर वो मिस हो जाती है तो यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ मिल जाएगा। Largest energy difference first case में होगा, क्योंकि यहाँ पे जंप कहाँ से कर रहा है वो थ्री से फर्स्ट में कर रहा है, जो कि सबसे ज़्यादा एनर्जी, एनर्जी, मतलब एनर्जेटिक है। तो ये डिफरेंस, डिफरेंस की स्पेलिंग गलत होगी, सही कर लीजिएगा। तो ये आपका ऑप्शन यहाँ पे क्या हो गया, A is correct. Using Bohr postulate obtain the expression for the radius of nth orbit in hydrogen atom. आपको रेडियस का फॉर्मूला ड्राइव करना है nth orbit के लिए। देखिए कैसे करेंगे इसको सॉल्व, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपका, और बोर्ड में ये कई बार पूछा गया है।
देखिए <clears throat> जब कोई इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों ओर मूव कर रहा होता है तो यहाँ पे उसकी वेलोसिटी हमने मान ली कितनी है, v है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना ई है, और जो न्यूक्लियस का चार्ज है वो कितना है, z ई है, और उसकी रेडियस कितनी है, r, ये हमने कंसिडर कर ली। तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है, जब वो उसके चारों ओर रिवॉल्व कर रहा होता है तो रिवॉल्व करने के लिए उसे क्या चाहिए होता है बच्चों, सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होता है। आपने पढ़ रखा है इलेवेंथ क्लास में, जब कोई बॉडी सर्कुलर पाथ पर रोटेट करती है then required are centripetal force. यहाँ पे ये सेंट्रीपिटल फोर्स इन दोनों चार्ज के बीच लगने वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से मिलेगा। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का मतलब हो गया कूलम्ब्स लॉ। तो यहाँ पे जो मेन फंडा है वो क्या है, सेंट्रीपिटल फोर्स इक्वल किसके रखेंगे आप, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स के, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन को मूव करने के लिए नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स मिल रहा है वो किससे मिल रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से। तो चलिए मैंने आपको जैसे क्या रखा है कि मैं आपको अपने वर्डों के साथ साथ मैं आपको रिटर्न में भी हर चीज़ कराऊंगा। सिर्फ आप इसका स्क्रीनशॉट लेके आप अपना कॉपी के नोट्स भी बना सकते हैं, अदरवाइज आप डायरेक्ट इससे पढ़ भी सकते हैं, क्योंकि यहाँ हर चीज़ लिखी हुई आपको मिल जाएगी। तो देखिए थोड़ी सी लैंग्वेज में पढ़ लेता हूँ। Let M be the mass of electron, ये मास है इसका इलेक्ट्रॉन का जो रिवॉल्व कर रहा है around the nucleus in orbit, क्योंकि थोड़ी बहुत लैंग्वेज तो आपको लिखनी पड़ेगी ना, और विद वेलोसिटी we. तो to revolve around the nucleus electron require a centripetal force provide by the Coulomb's force. तो यहाँ पे हमने लिख लिया और इसके बाद हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाया। ये फॉर्मूला किसका है, सेंट्रीपिटल फोर्स का है हमारे पास। और कूलम्ब्स लॉ क्या होता है, आपने पढ़ी रखा है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. Q one जो हो गया इसको मान लिया हमने जेड ई, और क्यू टू क्या हो गया इलेक्ट्रॉन चार्ज, और आर स्क्वायर इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है वो। यह हमने एक आर से एक आर को कैंसिल करा तो आपके पास रिजल्ट कितना आ जाएगा, ऊपर से बचेगा एम बी स्क्वायर और यहाँ बचेगा one upon four pi Z E square upon R. तो इसको डाल देते अभी के लिए फर्स्ट इक्वेशन। अब देखिए इस क्वेश्चन में कहा गया था यूज करना है आपको बोर पॉस्टुलेट्स, ठीक है। तो बोर का एक पॉस्टुलेट्स तीन होते हैं, तो मैं आपको सारे नहीं बता रहा हूँ, वो ही बता रहा हूँ जो इसमें अप्लाई होना है। तो बोर्स ने ये बताया था कि इलेक्ट्रॉन केवल उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं जिनका एंगुलर मोमेंटम जो होता है वो मल्टीपल होता है एच अपॉन टू पाई का। तो अकॉर्डिंग बोर्स पॉस्टुलेट के पास ये इक्वेशन होती है, जो एंगुलर मोमेंटम होता है, एंगुलर मोमेंटम को वैसे हम लिखते हैं एल, इसका फॉर्मूला होता है एम बी आर, और इनके अकॉर्डिंग जो एंगुलर मोमेंटम था एम बी आर वो एच अपॉन टू पाई का कितना टाइम्स होता है, एन टाइम्स। तो वो चीज़ मैंने यहाँ पे डायरेक्टली लिख रखी है, क्योंकि यहाँ पे आपको देखो कहा भी गया था क्वेश्चन में बोर पॉस्टुलेट का यूज़ करना है, तो ये बोर पॉस्टुलेट के अकॉर्डिंग इक्वेशन आ गई। अब इस इक्वेशन से हम v की वैल्यू निकाल लेते हैं, तो v निकालेंगे तो एम आर इसके डिवाइड में चला जाएगा, तो ये हमारे पास v की वैल्यू आ गई। इस v की वैल्यू को हम यहाँ फर्स्ट इक्वेशन में यहाँ पे लगाने वाले हैं, तो यहाँ पे हमने इसकी वैल्यू लगाई, तो लगाने के बाद यहाँ पे स्क्वायर की v स्क्वायर में था, तो हमने इसकी टर्म का क्या कर दिया बच्चों, स्क्वायर कर दिया, बाकी को कुछ नहीं करा, ये एज इट आपका आ चुका।
थोड़ा सॉल्व करते हैं हम इसमें। सॉल्व करने में क्या हो गया बच्चों, यहाँ पे एन स्क्वायर स्क्वायर करेंगे सबका, एच स्क्वायर टू पाई का स्क्वायर करेंगे four pi m square r square. तो ये हमने स्क्वायर इसको खोल लिया। अब यहाँ पे हम थोड़ी सी कैलकुलेशन करने वाले हैं, तो कैलकुलेशन में देखिए एक एम से एक एम कट जाएगा, ठीक है। चलिए मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ क्या क्या निकला हमारे पास। देखिए यहाँ पे हमारे पास देखिए कैसे आया ये, एम से एम कट गया एक पावर, फोर से फोर कट गया, एक पाई से एक पाई कट गया आपका, एक आर से एक आर कैंसिल हो गया। तो यहाँ पे मेरे पास कितना बचा, यहाँ पे बचा ऊपर एन स्क्वायर एच स्क्वायर और नीचे बचा पाई एम आर और is equal to बचा आपका जेड ई स्क्वायर। अब मैं आर अगर निकालूंगा तो आर निकालने के लिए एन स्क्वायर एच स्क्वायर और यहाँ पे एक एप्सिलॉन बचा है जिसकी क्रॉस मल्टीप्लाई इधर हो जाएगी, तो यहाँ पे ये एप्सिलॉन भी आ जाएगा, तो आर की वैल्यू आ जाएगी आपकी ये सॉल्व होने के बाद epsilon naught n square h square pi m Z E square. और यही आपको बच्चों इसी के लिए डेरिवेशन करना था। ये आपके लिए रेडियस हो गई किसके लिए, nth orbit के लिए। अब ये यहाँ पे hydrogen atom की अगर बात करता है तो hydrogen atom के लिए जेड की वैल्यू यहाँ पे कितनी लगा देंगे बच्चों, वन। तो फॉर्मूला कितना आ जाएगा, R is equal to epsilon naught n square h square upon pi m E square. तो ये लिखना रह गया, तो यहाँ पे ये hydrogen atom के लिए कहा गया था, तो ये hydrogen atom के लिए फॉर्मूला बन के आ जाएगा। सिर्फ आपको जेड की जगह कितना लगाना है इसमें, वन। तो बच्चों आप देख रहे हो कि मैं सारे क्वेश्चन सॉल्व कराते हुए चल रहा हूँ। आप इन क्वेश्चन को अगर कर लेते तो ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही भला आपका करेगा। भला तो क्या, आप समझ ही जाएंगे कि क्वेश्चन पेपर में कैसे आते हैं, ये आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो देखिए आपसे कहा गया state three postulate of Bohr theory of hydrogen atom. First question को पहले हम करते हैं, फिर सेकंड को मैं बात को करता हूँ। सबसे पहले मैं आपको पोस्टुलेट बता देता हूँ बोर थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या था। मैंने लिख भी रखा है, मैं उससे आसानी से बता दूंगा ताकि आपको क्लियर हो जाएगा। पहला ये बताया गया था कि electron जो होते हैं जब न्यूक्लियस के चारों ओर रिवॉल्व करते हैं, जैसे कि यहाँ पे रदरफोर्ड मॉडल पढ़ रखा था तो वो ड्रॉबैक कर दिया गया था क्योंकि रदरफोर्ड एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। वो ये नहीं बताए थे जो electron है वो उसके चारों घूम रहा है तो उसकी एनर्जी धीरे धीरे कम होती जाएगी और लास्ट में जाके वो electron न्यूक्लियस में गिर जाएगा। ये बात बोर ने एक्सप्लेन करी थी। तो इनका ये फर्स्ट पोस्टुलेट यही है कि electron जो होता है वो रिवॉल्व करता है एक स्टेबल ऑर्बिट में। स्टेबल का मतलब आप समझ सकते हैं क्लोज ऑर्बिट में करता है, जिसमें वो एनर्जी को रेडिएट नहीं करेगा। जब ऑर्बिट क्लोज होगी तो एनर्जी कभी भी ऑर्बिट से बाहर नहीं जाएगी और वो electron की एनर्जी कभी लॉस नहीं होगी।
और वो एनर्जी जो होती है वो ऑर्बिट की बिल्कुल क्या होती है बच्चों, फिक्स होती है। दूसरा क्या है यहाँ पे, द इलेक्ट्रॉन जो रिवॉल्व करते हैं, ये अभी मैंने पढ़ाया भी था लास्ट क्वेश्चंस में, जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो केवल उन्हीं ऑर्बिट में रिवॉल्व करते हैं जिनका एंगुलर मोमेंटम यानी कि एल, वो एच अपॉन टू पाई का कितना होता है, इंटीग्रल मल्टीपल किसका होता है, एन टाइम्स। तो ये आपका सेकंड पॉस्टुलेट्स है। थर्ड क्या है, थर्ड में ये है कि जब कोई इलेक्ट्रॉन हायर से ट्रांजिशन करता है, अपनी लोअर स्टेट में आता है, तो आते समय वो अपने अंदर से फोटोन यानी एनर्जी के रूप में, एच न्यू एनर्जी के रूप में एनर्जी रिलीज करता है। तो वो एनर्जी जो रिलीज करता है वो दोनों जिससे ट्रांजिशन होता है, जैसे कि आपका फोर से एन बराबर फोर से थ्री में हो रहा है, एन इक्वल टू फोर से टू में हो रहा है, तो वो इतनी एनर्जी रिलीज करेगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे E two minus E four, तो उस हिसाब से जो भी एनर्जी निकल के आएगी। तो थर्ड पॉस्टुलेट क्या है बच्चों की, जब कोई इलेक्ट्रॉन हायर, हायर orbit से लोअर स्टेट में आता है तो वो अपने अंदर से एनर्जी को क्या करता है, रिलीज करता है। वो एनर्जी उनकी इनिशियल और फाइनल स्टेट के इक्वल होती है, डिफरेंस के इक्वल होती है। तो these are the postulate of Bohr theory. अब इसी पे बच्चों यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है, find the angular momentum of an electron revolving in the second orbit of Bohr hydrogen atom. <coughs> तो देखिए अभी आपने पॉस्टुलेट्स पढ़े थे, पॉस्टुलेट में जो हमने पढ़ा था कि जो एंगुलर मोमेंटम होता है वो कितना होता है, N H upon two pi होता है। बहुत आसान क्वेश्चन जोड़ रखा है, बच्चे छोड़ के आ जाते हैं। एंगुलर मोमेंटम आपको निकालना है और कौन सी ऑर्बिट के लिए निकालना है, सेकंड ऑर्बिट के लिए। तो सेकंड ऑर्बिट का मतलब है एन की जगह आप यहाँ पे कितना लगा देंगे, टू लगा देंगे। कितना आसान क्वेश्चन दिया उसने, लेकिन बच्चे कर नहीं पाते हैं। तो यहाँ पे एन की जगह टू लगाएंगे, टू से टू कट जाएंगे, सॉरी टू से टू कटेगा, पाई नहीं कटेगा। तो यहाँ पे आपका पास एंगुलर मोमेंटम कितना आ जाएगा सेकंड ऑर्बिट के लिए, वो आ जाएगा एच अपॉन पाई। तो ये आपका आंसर हो गया, एंगुलर मोमेंटम हो गया किस ऑर्बिट के लिए, सेकंड ऑर्बिट के लिए बोर के hydrogen atom के। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, state Bohr's postulate of hydrogen atom, how is photon emitted by an excited hydrogen atom. तो देखिए ये वाला पार्ट तो अभी हमने कर ही लिया, पॉस्टुलेट मैंने अभी आपको समझा ही दिए थे, अब मैं इसको दोबारा नहीं बताऊंगा। अगर नहीं आ, भूल गए तो इसको रिमाइंड करके फिर से देख लीजिए। अब यहाँ पे हम ये वाला पार्ट करेंगे, how is photon emitted by an excited hydrogen atom. Photon कैसे एक्साइटेड होते हैं। तो देखिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ कि यहाँ पे जब नॉर्मली तौर पे जो एटम्स होते हैं हाइड्रोजन के, वो कहाँ पे होते हैं, अपनी ground state में होते हैं। लेकिन जब उनको कहीं से बाहर से एनर्जी मिल जाती है, यहाँ पे हमने कोई एनर्जी इसको रेडिएट करी डाली इसने, तो एनर्जी मिलके ये अपने हायर स्टेट में चले जाते हैं, अपने से हायर स्टेट यानी कि एन बराबर टू excited state कह सकते हो, थ्री कह सकते हो, फोर, इसमें ये चले जाते हैं। ठीक है बच्चों, तो किसी भी स्टेट में चले जाते हैं जिस हिसाब से उसको एनर्जी मिलती है। अब लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये ऊपर जब इलेक्ट्रॉन चलेगा अपनी एक्साइटेड में तो ऐसा नहीं है, ये कभी ना कभी अपनी लोअर स्टेट में फिर वापस आएंगे, चाहे वो फोर से थ्री वाली में आए, चाहे थ्री से टू वाली में आए, चाहे वो डायरेक्ट ground state में आ जाए। तो कुछ टाइम, वो टाइम कोई फिक्स नहीं होता है, दो दिन, दो महीने, दो ईयर, कुछ भी हो सकता है। तो जब कभी भी इलेक्ट्रॉन अपनी हायर से लोअर स्टेट में आता है तो आते समय वो एनर्जी क्या करता है, फोटॉन्स के रूप में इमिट करता है। तो इस तरह से हाइड्रोजन के excited state एटम से एनर्जी रिलीज होती है फोटॉन के रूप में। अब इसको मैं एक बार फेयर आपको लिख के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिख रखा है कि रूम टेम्परेचर पे मोस्ट ऑफ hydrogen atom किस में होते हैं बच्चों, ground state में होते हैं। जब उसको कहीं से एनर्जी रिलीज होती है तो जंप करके हायर स्टेट में चले जाते हैं। एटम की इस स्टेट को हम क्या बोलते हैं, excited state कहते हैं। और यहाँ पे मैंने बताया भी था भी कि excited state में इलेक्ट्रॉन फिर वापस आते हैं अपनी लोअर स्टेट में, और वापस आते समय एनर्जी क्या करते हैं, वो रिलीज करते हैं फोटोन के रूप में। Briefly explain the observation made in <clears throat> Geiger uh, Marsden experiment. Geiger Marsden, uh, Marsden experiment. Write the important conclusion drawn the about the structure of atom for from these observations. देखिए यहाँ पे <clears throat> चैप्टर की आपने पढ़ रखी थ्योरी, तो उसमें आपने पढ़ा होगा कि रदरफोर्ड ने क्या करा था, एक्सपेरिमेंट सजेस्ट किया था, लेकिन जो मेन बात थी वो रदरफोर्ड ने बताई थी, लेकिन बात को वो एक्सपेरिमेंट किसने परफॉर्म किया था, इसको अल्फा पार्टिकल का अल्फा पार्टिकल स्कैटरिंग एक्सपेरिमेंट भी कहा जाता है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो अल्फा पार्टिकल्स होते हैं वो पहले किसी रेडियो एक्टिव सोर्स से प्रोड्यूस करते हैं और प्रोड्यूस करने के बाद कलेक्ट करके उसको लेड ब्रिक पे डालते हैं। लेड ब्रिक क्या करती है, जो यहाँ से अल्फा पार्टिकल एमिट होके जा रहे हैं इधर उधर, तो वो उसको यहाँ पे ये लेड ब्रिक से पास कराने पे एक बीम बना देते हैं। बीम क्या होती है, बीम का मतलब होता है एक लेजर लाइट के रूप में चलना। तो यहाँ से ये अल्फा पार्टिकल की क्या बन जाती है, बीम बन जाती है। इस बीम को बच्चों यहाँ पे किस में डालते हैं, थिन गोल्ड फॉइल ली है, ये थिन गोल्ड फॉइल है हमारे पास। इस पे जब हम डालते हैं तो डालने के बाद ये अल्फा पार्टिकल स्कैटर्ड हो जाते हैं, फैल जाते हैं। अब किस तरीके से फैलते हैं यहाँ पे, तो उसके लिए यहाँ पे एक स्क्रीन बनाई जाती है। हमें कैसे पता चल रहा है कि ये स्कैटर्ड हो रहे हैं, तो ये स्क्रीन बनाई गई है। स्क्रीन पे किसका लेप होता है, जिंक सल्फाइड का लेप होता है। जब इस पे जहां जहां ये पार्टिकल पड़ते हैं वहां पे फ्लैश होता है, चमक होती है। वो चमक से हमें पता चल जाता है कि यहाँ पे अल्फा पार्टिकल है। तो और उसको हम यहाँ पे डिटेक्टर से भी चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं, माइक्रोस्कोपिक यानी बहुत छोटी से छोटी चीज़ को भी जो देख सकते हैं। तो उससे देखने से पता ये चलता है कि कुछ अल्फा पार्टिकल बिल्कुल स्ट्रेट जा रहे हैं, कुछ पार्टिकल क्या हो रहे हैं स्मॉल एंगल पे डिफ्लेक्ट हो जा रहे हैं, लार्ज एंगल पे, कुछ तो क्या हो रहे हैं अपने पाथ पे वापस आ जा रहे हैं।
तो ये यहाँ पे बच्चों इसका क्या था, ये इसका ऑब्जर्वेशन था। इस एक्सपेरिमेंट में ये ऑब्जर्वेशन लिए गए थे। तो इस ऑब्जर्वेशन में जो एक्सपेरिमेंट में लिए गए थे, एक बार मैं इसको लिख देता हूँ। क्या आपको एग्जाम में कैसे लिखना होगा, तो मैंने लिख दिया है। एक्सपेरिमेंट को शो किया गया फिगर में, ये आपको डायग्राम ड्रॉ करना है। In this experiment alpha particle को इमिट किससे कर रहे हैं, रेडियोएक्टिव सोर्स से। तो यहाँ पे रेडियोएक्टिव सोर्स है, वहां से इमिट कर रहे हैं। उसके बाद उनको कलेक्ट करके नैरो बीम बना देते हैं। यहाँ पे हमने लेड ब्रिक से पास करा के एक नैरो बीम बना दी। The beam was allowed to fall on thin foil of gold. फिर इस बीम को हमने इस गोल्ड की फॉइल पे डाला और स्कैटर्ड अल्फा पार्टिकल जो उसमें ऑब्जर्व हो रहे थे उसको हम किससे चेक कर रहे थे, एक डिटेक्टर लगा रखा था जो कि रूटेड था, इसको रूटेड डिटेक्टर था हमारे पास, जिसपे किस, किस क्या लगा हुआ था, जिंक सल्फाइड की स्क्रीन थी और वेन माइक्रोस्कोप था। तो उससे हमने जो स्कैटर्ड अल्फा पार्टिकल देखे वो स्ट्राइकिंग स्क्रीन पे हो रहे थे और इस तरह से पता चल रहा था जहाँ जहाँ फ्लैश हो रहे थे उससे वो हमें दिखाई पड़ रहा था इसको माइक्रोस्कोप से। तो ये बच्चों यहाँ पे इसको देखने के बाद हमें अब यहाँ पे क्या ऑब्जर्वेशन इसमें, जब हमने इसमें देखा तो हमें देख के क्या पता चला, तो वो हमें अब यहाँ पे पूछे जा रहे हैं। तो ऑब्जर्वेशन क्या थे, तो वो ऑब्जर्वेशन क्या क्या थे, हमें जब माइक्रोस्कोप से देख रहे थे डिटेक्टर से, तो ऑब्जर्वेशन क्या देखने को मिले। नंबर एक कि बहुत सारे पार्टिकल जो थे वो फॉइल से बिल्कुल स्ट्रेट पास हो रहे थे। It means they do have not suffer any collision, मतलब वो किसी से टकरा नहीं रहे थे, तो वो सीधे पास हो रहे थे। कुछ क्या था बच्चों, जब ग्राफ हमने खींचा उसमें टोटल नंबर अल्फा पार्टिकल जो स्कैटर्ड हो रहे थे अलग अलग एंगल पे, तो मैं ग्राफ पहले प्लॉट कर देता हूँ। यहाँ पे हमने ग्राफ प्लॉट किया था, ये आपका नंबर ऑफ स्कैटरिंग पार्टिकल में है और ये एंगल पर है। इस ग्राफ को जब प्लॉट करने पर पता चलता है कि जो वन डिग्री है, यहाँ पे देखिए मैं लिख देता हूँ, ये जीरो से ट्वेंटी है तो लगभग यहाँ पे वन डिग्री आएगा, तो इस डिग्री पे स्कैटर्ड इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा है। तो यही बताया कि जब स्कैटर्ड जितने ज़्यादा हो रहे थे वो वन डिग्री से ज़्यादा पे स्कैटर्ड हो रहे थे, लगभग कितने, जीरो पॉइंट वन फोर परसेंट। तो ये पार्टिकल अपने पास से क्या हो रहे थे, डिफ्लेक्ट हो रहे थे, स्कैटर्ड हो रहे थे। तो यहाँ पे कुछ तो पहले पहले ऑब्जर्वेशन के लिए क्या हो गया, स्ट्रेट चले गए। दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या देखने को मिला कि ये पार्टिकल क्या हो रहे थे, डिफ्लेक्ट हो रहे थे। और तीसरा क्या आता है कि कुछ पार्टिकल ऐसे भी थे जो अपने पाथ पे वापस आ रहे थे, तो ये टकरा के देखिए वापस आ रहे थे। तो ये थे ऑब्जर्वेशन। अब इन ऑब्जर्वेशन के हिसाब से आगे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, राइट द इंपॉर्टेंट कंक्लूजन। अब इसके ऑब्जर्वेशन से हमने कौन-कौन से कंक्लूजन निकाले जो कि स्ट्रक्चर, जो कि स्ट्रक्चर बताते हैं एटम का। तो देखिए बहुत सिंपल है। पहला कहा गया कि कुछ अल्फा पार्टिकल स्ट्रेट गए थे, सीधे गए थे। अगर कोई चीज़ सीधी जा सकती है तो इसका मतलब है कि जाने के लिए रास्ता मिलेगा तभी आप सीधे जा पाओगे। इट मीन्स कि यहाँ पे एटम अंदर से कुछ क्या है, एम्प्टी है।
तो बहुत सारा स्पेस एटम के अंदर क्या एम्प्टी है, जिससे कि कोई भी इलेक्ट्रॉन किसी से कोलाइड नहीं करे और बिल्कुल वो सीधे चले गए। तो ये प्रूफ हुआ कि एटम अंदर से कुछ पार्ट एम्प्टी है। फिर दूसरा कि अल्फा पार्टिकल स्कैटर्ड हो रहे थे, मतलब इस तरह से कि वो डिफ्लेक्ट हो रहे थे अपने पास से, तो वो अगर डिफ्लेक्ट हो रहे थे तो वो एक रिपल्सिव फोर्स को एक्सपीरियंस कर रहे थे। रिपल्सिव फोर्स को क्यों? क्योंकि अल्फा पार्टिकल पॉजिटिवली चार्ज होता है। अब कोई चीज़ अगर पॉजिटिवली चार्ज है तो अब उससे दूर भागेगी तो वो भी अंदर जो भी कुछ चार्ज होगा वो कैसा होगा बच्चों, पॉजिटिव ही होगा, तो उससे क्या लगेगा, रिपल्सिव, जिसके कारण वो क्या हो रहे थे, उससे अवे हो रहे थे, दूर दूर स्कैटर्ड हो रहे थे। तो ये भी पता चला कि अंदर जो भी कुछ है वो पॉजिटिव पार्ट है। और तीसरे वाले पार्ट से पता चला कि कुछ चीज़ लौट के वापस आ रही है, तो लौट के कोई चीज़ वापस कब आ सकती है, जब वो किसी सॉलिड चीज़ से टकराए। तो ये भी पता चला कि अंदर जो भी कुछ है वो सॉलिड पार्ट है। तो ये क्लियर हुआ कि अंदर एटम एम्प्टी है, एम्प्टी है तो उस जगह पे इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट में रिवॉल्व कर रहे होते हैं। दूसरा कि वो सॉलिड पार्ट है, दूसरा कि वो पॉजिटिवली पार्ट है, और तीसरे से पता चला सॉलिड। तो सॉलिड और पार्ट को क्या कहा गया बाद में, न्यूक्लियस कह दिया गया, जिसपे कि पॉजिटिवली चार्ज होता है। तो इस तरह से ये कंक्लूजन हमें पता चले जो भी ऑब्जर्वेशन उन्होंने देखे थे माइक्रोस्कोप के द्वारा। तो यहाँ पे ये इसका आंसर कंप्लीट हो जाता है आपका। <coughs> ब्रीफली एक्सप्लेन ये Marsden experiment show the variation of number of particle with in this experiment, what is the main conclusion can be perform this plot. तो देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल बस पूछा दूसरे तरीके से गया है, लेकिन इसका आंसर बिल्कुल सेम अभी जो हमने थर्टीन क्वेश्चन करा है उसके अकॉर्डिंग बिल्कुल वही क्वेश्चन है आपका, तो आंसर भी वही हो गया। सिमिलर तरीके से ये अदर अदर सेट के क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा मिलते जुलते लग रहे होंगे आपको। Draw a graph show the variation number of scattered particle. अभी हमने स्कैटर्ड पार्टिकल एक्सपेरिमेंट में करा था एक स्कैटरिंग एंगल पे ग्राफ, तो वो ग्राफ मैंने अभी बना के दिखाया था, फिर भी मैं आपको एक बार दिखा दूँ। तो ये हमने अभी बनाए थे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में, और ये यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बच्चों ट्वेल्थ है इसका आंसर, थर्टी नहीं ट्वेल्थ है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया नंबरिंग में, चलिए कोई बात नहीं। Draw the energy level diagram for hydrogen atom, mark transition corresponding the series lying the in the ultraviolet region, visible region and infrared region. सिर्फ आपको यहाँ पे ड्रॉ करने को कहा गया है एनर्जी लेवल डायग्राम, लिखना नहीं है तो ड्रॉ करना। तो मैं ड्रॉ करके आपको दिखाता हूँ energy level diagram hydrogen atom के लिए। तो देखिए यहाँ पे आपने ये है ground state जिसमें एन बराबर वन, उसके बाद जितनी भी स्टेट होती है वो excited state होती है। तो ये फर्स्ट excited state है, ये आपकी सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है। और सभी स्टेट की जो एनर्जी होती है वो आपको आपने निकाल रखा है, फॉर्मूला आपने ड्राइव करा होगा तो उसके द्वारा ये एनर्जी सभी स्टेट की दिखा रखी है।
अब देखिए यहाँ पे हमें इसमें ये भी ये मार्क करके दिखाना है इसमें कि कॉरस्पॉन्डिंग सीरीज दिखानी है जो अल्ट्रावायलेट रीजन में पड़ती है। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अल्ट्रावायलेट हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में पांच प्रकार की सीरीज मिलती है, लाइमन, बामर, पाशन, ब्रैकेट और पी फंड। लाइमन सीरीज आपकी मिलती है अल्ट्रावायलेट रीजन में। अब लाइमन सीरीज में क्या होता है कि जब कोई भी इलेक्ट्रॉन अपने हायर स्टेट से अगर वो फर्स्ट स्टेट यानी ground state में आता है तो उसमें जो सीरीज ऑब्टेन होती है वो कहलाती है आपकी लाइमन सीरीज। और ये लाइमन सीरीज हमें कौन से रीजन में दिखाई पड़ती है? अल्ट्रावायलेट रीजन में, जिसको हम देख नहीं सकते, हम केवल विजिबल स्पेक्ट्रम को ही देख, विजिबल रीजन को ही देख सकते हैं। तो ये अल्ट्रावायलेट रीजन में आपको मिलती है लाइमन सीरीज। फिर आपको दिखाना था विजिबल रीजन, विजिबल रीजन में कौन सी सीरीज मिलती है? बामर सीरीज। और बामर सीरीज क्या थी बच्चों? जब भी कोई इलेक्ट्रॉन किसी भी स्टेट से, कौन सी स्टेट में अगर लौट रहा है, सेकंड स्टेट में, किसी भी अपर से अगर वो सेकंड स्टेट में लौट रहा है तो उसमें जो सीरीज ऑब्टेन होती है वो कहलाती है बामर सीरीज, और ये मिलती है हमें बच्चों विजिबल रीजन में। फिर कहा गया था इंफ्रारेड रीजन में, इंफ्रारेड रीजन में हमें तीन सीरीज मिलती है। पहली मिलती है आपको कौन सी बच्चों यहाँ पे? पाशन सीरीज। पाशन सीरीज में क्या होता है, जब कोई इलेक्ट्रॉन हायर स्टेट से थर्ड वाली स्टेट में आता है तो जो सीरीज ऑब्टेन मिलती है पाशन, ये हमें मिलती है इंफ्रारेड रीजन में, और दूसरी भी हमें और नेक्स्ट वाली भी इंफ्रारेड रीजन में मिलेगी, और वो कहलाती है आपकी ब्रैकेट सीरीज, जो कि इसमें इलेक्ट्रॉन क्या होता है अपनी कौन सी स्टेट में वापस आता है, फोर्थ में। अगर हम लेवल की बात करें तो फोर्थ लेवल, और excited state की बात करें तो ये आपकी फर्स्ट सेकंड थर्ड स्टेट कहलाएगी एक्साइटेड में। और ये भी हमें मिलती है इंफ्रारेड रीजन में। और लास्ट वाली सीरीज जो पी फंड सीरीज के नाम से जानी जाती है, वो उसके लिए जो लेवल होता है फिफ्थ लेवल में अगर कोई इलेक्ट्रॉन वापस आता है तो पी फंड सीरीज मिलती है, और इसको ये भी हमें इंफ्रारेड रीजन में। तो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पता है क्या है, जो लाइमन सीरीज है वो अल्ट्रावायलेट रीजन में है, जो जो ब्रैकेट सीरीज है, जो सॉरी बामर सीरीज है वो विजिबल रीजन में, और इंफ्रारेड रीजन में हमें तीन सीरीज मिलती है, पाशन, ब्रैकेट और पी फंड। तो ये आपको इस तरीके से यहाँ पे मार्क करके दिखाना था, जैसे मैंने दिखा दिया यहाँ पे। तो ये लिखना कुछ नहीं है, सिर्फ डायग्राम ड्रॉ करना था आपको। Write the limitation of Rutherford model. एक एक क्वेश्चन करते पहले राइट लिमिटेशन करते हैं रदरफोर्ड मॉडल की। तो आपने पढ़ रखा रदरफोर्ड मॉडल क्या था कि जब भी रदरफोर्ड ने ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे एटम के स्ट्रक्चर की स्टेबिलिटी को, कि न्यूक्लियस के चारों अगर इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है इलेक्ट्रॉन, तो लगातार उसकी एनर्जी कम होती जाएगी और ऑर्बिट भी कम होती जाएगी, लास्ट में जाके वो क्या हो जाएगा, फाइनल न्यूक्लियस में गिर जाएगा। लेकिन जबकि ऐसा नहीं होते, तो इस बात को वो एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे, एक बात। दूसरी बात, उन्होंने बताया था कि जो ऑर्बिट होती है न्यूक्लियस के चारों जो भी ऑर्बिट होती है वो सारी पॉसिबल एनर्जी की होती है। तो इसका मतलब सारी पॉसिबल एनर्जी का मतलब है कि जितनी भी एनर्जी होगी कोई भी इसमें एनर्जी गैप नहीं होगा। तो लेकिन जब कुछ के स्पेक्ट्रम ड्रॉ करे गए तो उनमें कहीं कहीं लाइन दिखाई पड़ी। लाइन दिखाई देने का मतलब है कुछ कुछ एनर्जी का गैप दिख रहा है, यानी कि वो स्पेक्ट्रम जो है वो लाइन स्पेक्ट्रम दिख रहा है, जैसे कि हाइड्रोजन का देखा जाता है, इनके अकॉर्डिंग स्पेक्ट्रम लाइन ना होके कंटिन्यूस होना चाहिए था, क्योंकि इसमें हर ऑर्बिट की एनर्जी प्रेजेंट होती है। तो चलिए एक बार फेयर लिख के मैं इसको एक्सप्लेन फिर से करता हूँ। लिमिटेशन दिखानी है आपको रदरफोर्ड मॉडल की, तो दो लिमिटेशन थी। पहली लिमिटेशन थी it does not explain the stability of the atom as the electron revolve around the nucleus. अगर वो न्यूक्लियस के चारों ओर अराउंड रिवॉल्व करेगा तो उसकी एनर्जी कंटिन्यूसली कम होती जाएगी, एज अ रिजल्ट उसकी रेडियस भी छोटी होती जाएगी और लास्ट में वो क्या हो जाएगा, न्यूक्लियस में गिर जाएगा। But not, but in actual electron do not fall in nucleus, वो इलेक्ट्रॉन फॉल नहीं होता है, एक बात। तो ये स्टेबिलिटी। दूसरी बात, दूसरे के उनकी कमियां थी, लिमिटेशन का मतलब ड्रॉबैक, कमियां, कुछ भी कह सकते हैं, फेलियर भी कह सकते हैं आप इसको। तो इसके अकॉर्डिंग इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व उन्हीं ऑर्बिट में करता है पॉसिबल में जिसमें इमिट करते कंटिन्यूस एनर्जी स्पेक्ट्रम होना चाहिए, लेकिन देखा गया कि हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम लाइन स्पेक्ट्रम है, कंटिन्यूस नहीं है। तो ये बात भी यहाँ से एक्सप्लेन नहीं हो पाई। इसी बिहाफ पे ये दोनों पॉइंट जो थे इनको वापस पवेलियन भेज दिया गया, मतलब कि ये मॉडल फेल हो गया आपका इस दोनों रीजन से। इसलिए इसके बाद आपने पढ़ा था Bohr model, तभी बोर आए थे जो इन बातों को उन्होंने क्लियर करा। अब यहाँ पे ये मैंने अभी आपको लिमिटेशन बताई, अब इसका सेकंड क्वेश्चन इसमें अटैच होके आया है। wavelength निकालनी है सेकंड लाइन बामर सीरीज की hydrogen atom के लिए, कैलकुलेट द wavelength फर्स्ट। अब देखिए यहाँ पे बामर सीरीज की बात की जा रही है आपसे, अब wavelength सेकंड लाइन के लिए निकाली जा रही है। तो देखिए बामर सीरीज के लिए क्या होता है, आपने अभी पढ़ रखा है कि बामर सीरीज वो होती है जिसमें इलेक्ट्रॉन कभी भी लोअर स्टेट में आता है तो टू वाली में आता है, तो एन वन की जगह टू, और आपको यहाँ पे निकालनी है <clears throat> सेकंड लाइन के लिए निकालनी है। तो सेकंड लाइन के लिए एन टू की वैल्यू कितनी होगी आपके पास थ्री। तो ये वैल्यू हमने इस फॉर्मूले में लगाई, कैलकुलेट कर लिया। तो कैलकुलेट करके लैम्डा की वैल्यू हमारे पास वन अपॉन लैम्डा की वैल्यू ये आ गई। तो फर्स्ट इक्वेशन आपके पास ये हो गई। फिर यहाँ पे हमें अब किसके लिए पूछा गया है, सेकंड लाइन बामर सीरीज के लिए। देखिए मैं आपको थोड़ा एक स्ट्रक्चर बना के समझाऊं तो उससे क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट लाइन सेकंड लाइन क्या है। ये आपकी बामर, ये होती है ground state, ये होती है आपकी excited state N two, N बराबर थ्री और ये एन बराबर आपका फोर। तो देखिए बामर सीरीज में क्या होता है, जब भी कोई इलेक्ट्रॉन सेकंड स्टेट में आता है तो वो सीरीज क्या कहलाती है आपकी, बामर सीरीज कहलाती है।
अब अगर यहाँ पे हम सेकंड लाइन की बात करें तो सेकंड लाइन का मतलब क्या है कि ये ये फर्स्ट लाइन हो गई, फर्स्ट लाइन से जंप करके यहाँ पे आ रहा है। तो फर्स्ट लाइन की अगर हम बात करें तो फर्स्ट लाइन के लिए, ये मैंने आपको फर्स्ट लाइन के लिए निकाल के दिखाया है। फर्स्ट लाइन के लिए जो लोअर वैल्यू होगी वो एन वन कितनी लगाएंगे, टू, और हायर वैल्यू कितनी लगाएंगे हम, थ्री। तो ये फर्स्ट लाइन के लिए ट्रांजिशन है। और सेकंड लाइन के लिए हम निकालेंगे तो सेकंड लाइन कहाँ से होगी, सेकंड एक लाइन छोड़ के ये वाली लाइन आ गई, तो उसके लिए ट्रांजिशन कहाँ से होगा, एन इक्वल टू फोर से एन इक्वल टू टू में जो ट्रांजिशन होगा वो सेकंड लाइन को बताएगा। तो सेकंड लाइन के लिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन में सेकंड लाइन के लिए wavelength की वैल्यू दे रखी है लैम्डा, और फर्स्ट लाइन के लिए आपको लैम्डा की वैल्यू निकालनी है। तो यही फॉर्मूला हमने इसमें लगा दिया, कैलकुलेशन कर लेते हैं इसको, तो सॉल्व होके ये आपके पास इतना आ जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है हमें, कुछ नहीं, इन दोनों को हम यहाँ पे इक्वेशन से सॉल्व करके डिवाइड कर लेते हैं सेकंड को फर्स्ट से। तो कैलकुलेशन है आसान है, तो ये जब डिवाइड करेंगे तो ये वाला पार्ट तो हमारे पास एज इट आ गया, और इसको इससे डिवाइड करेंगे तो ये अपोज रेसिप्रोकल हो जाएगा। सिमिलरली ये पार्ट आपका यहाँ पे आ गया और इससे डिवाइड करेंगे तो ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। कैलकुलेशन करेंगे तो यहाँ पे आपका कैलकुलेशन में आर से आर कट हो गया। <clears throat> चलिए कैलकुलेशन तो आप कर लेंगे, मैं थोड़ा सा इसको करा देता हूँ जल्दी जल्दी। तो ये आपकी कैल-, इसको सॉल्व करने के बाद ये बचेगा और इसको जब करेंगे तो फाइनल आपका आंसर ये आ जाएगा। तो ये आपकी wavelength आ जाएगी फर्स्ट लाइन के लिए। 18 क्वेश्चन है, the ground state energy hydrogen atom की इतनी दे रखी है, what is the potential energy और काइनेटिक एनर्जी बतानी electron की थर्ड excited state में। तो देखिए ई वन दे रखा है और एनर्जी nth level के लिए कितनी होती है ये। आपसे किसकी पूछा गया बच्चों यहाँ पे, third excited state. Third excited state कौन सी होती है, थर्ड excited state बोलते हैं एन वन बराबर वन तो ग्राउंड होती है और ये टू थ्री फोर ये हमारी कहलाती है excited state. Excited state में इसको बोलते हैं फर्स्ट, इसको बोलते हैं सेकंड और इसको बोलते हैं थर्ड। तो थर्ड excited state के लिए एन की वैल्यू कितनी होती है, फोर होती है। तो यहाँ पे हम एनर्जी में लगा देते हैं फोर और इसको हमने सिक्सटीन आ गया इसका स्क्वायर रूट, इसको डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करके पास आपके पास एनर्जी ये आ जाती है। <clears throat> लेकिन आपको अब क्या निकालनी है, potential energy और काइनेटिक एनर्जी। तो देखिए यहाँ पे अभी हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन मैंने इस वीडियो से स्टार्ट करने पे स्टार्ट किया था फर्स्ट या सेकंड क्वेश्चन में, तो हमने पढ़ा भी था काइनेटिक एनर्जी तो जो होती है वो टोटल potential energy के बराबर होती है। तो इसकी वैल्यू जब हम लगाएंगे तो यहाँ पे माइनस आ जाएगा, तो माइनस माइनस प्लस हो गई, ये तो काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी। Potential energy हमने पढ़ी थी काइनेटिक एनर्जी के डबल होती है माइनस के, तो इसकी वैल्यू लगा देंगे तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पे ये potential energy आपके पास आ जाएगी इसमें। <clears throat> अगला क्वेश्चन है calculate the wavelength of second line Lyman series की इन स्पेक्ट्रम hydrogen atom के लिए। ये आपको पास फॉर्मूला है। <clears throat> अब आपको देखो लाइमन सीरीज की बात की जा रही है, तो लाइमन सीरीज क्या होती है, जब फर्स्ट ऑर्बिट में electron पहुंचता है तो एन वन की वैल्यू फर्स्ट हो गई, और सेकंड लाइन के लिए पूछा जा रहा है तो सेकंड लाइन का मतलब क्या हो गया, टू और थ्री, टू को छोड़ देंगे तो सेकंड लाइन के लिए एन वन की वैल्यू वन होगी और एन टू की थ्री। इसमें हम लगा के कैलकुलेशन कर लेते हैं, आसान कैलकुलेशन इसलिए मैं ज़्यादा इसको क्लियर नहीं कर रहा हूँ, आप लोग कर लोगे। तो इससे हमारे पास लैम्डा की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन एट आर। अब यहाँ पे क्या करते हैं हम, यहाँ पे आर की वैल्यू लगा लेते हैं। आर की वैल्यू हमें गिवन थी क्वेश्चन में, <clears throat> ये थोड़ा पावर में है, यहाँ पे टेन की पावर सेवन है, इसको सॉल्व करेंगे तो ये, ये थोड़ा छूट गया, ये पावर में आपको लिखना है टेन की पावर माइनस सेवन, तो ये आपकी क्या आ गई, इसकी wavelengnt आ गई। <clears throat> What is ionization energy, write the value of hydrogen atom. Ionization energy क्या होती है बच्चों, the minimum energy required to free electron from ground state. अगर ground state से किसी excited state में जाने के लिए जो मिनिमम एनर्जी होती है वही उसकी क्या कहलाती है, आयनाइजेशन एनर्जी कहलाती है। और hydrogen atom के लिए आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू अगर निकालनी है तो hydrogen atom में एक ही ऑर्बिट होती है, तो एन की जगह हम यहाँ वन लगा देंगे, तो ये आपके पास जो निकल के आ जाएगी ये hydrogen atom की आपके पास आयनाइजेशन एनर्जी आ जाएगी। तो बच्चों मैंने एक बहुत कोशिश करी है कि आपका पेपर बहुत नहीं सुपर डुपर जाए, उसके लिए क्या है कि आपको सारे PYQ क्वेश्चन कहीं भी नहीं मिलेंगे। ये अगर यहाँ तक आप मेरे वीडियो तक आ गए कहीं नहीं मिलने, यहीं इसी चैनल पे आपको मिलेंगे। बस आपको करना कुछ नहीं है, इस वीडियो को सब्सक्राइब तो करिए करिए चैनल को, और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो उससे क्या होगा, मुझे थोड़ा सा मोटिवेशनल मिलेगा वीडियो बनाने में, और आपके लिए बहुत काम की चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी मार्केट में आप बुक खरीदेंगे तो मैं आपसे बिल्कुल कह रहा हूँ कि 23 के पेपर 2023 में जो क्वेश्चन मैंने अभी कराए हैं वो किसी एक बुक में अगर मिल जाते हैं तो आप मुझे बता के कहेंगे सर इस बुक में सारे क्वेश्चन अवेलेबल है। ऐसा नहीं है किसी बुक में थोड़े कर रखे किसी में कुछ। मैंने यहाँ पे एक एक क्वेश्चन बड़ी मेहनत से 16 के पेपर में से एक एक क्वेश्चन निकाले इस चैप्टर के। तो यहाँ आपको चैप-, इस वाले चैनल पे CHAPTERWISE और साथ के साथ हर YEARWISE PYQ मैं आपको देने वाला हूँ। आप बस इस चैनल पे बने रहिए और वेट करते रहिए नेक्स्ट वीडियो के लिए, और चैनल को लाइक जरूर कर दीजिए, और ये अगर आपको अच्छा लग रहा है तो साथ के साथ सब्सक्राइब कर दीजिए, आपके पास वीडियो अपने आप पहुंचते रहेंगे। क्योंकि बस मेरे संग एक प्रॉब्लम है, मैं आपको टाइम टू टाइम नहीं बता सकता कि मैं कब प्रोवाइड कराऊंगा, लेकिन प्रॉमिस है कि मैं सारे वीडियो PYQ अपलोड करने वाला हूँ।